पाजार आज और कल में आप सभी का स्वागत हैं मैं हूँ स्वाती रायना बताएंगे इस शो में बाजार में आज का पूरा आक्चिन साथी कल के लिए स्ट्राटेजी और शेरों में कमाई के शानदार मौके भी आप भी पूर सकते हम से सवार फो नमबर नोट कर लीजिए 022-23001634 या फिर आप हमें 022-23001635 पर कॉल कीजिए फेस्बुक पर अड़ दरेट जी बिजनस ऑनलाइन और ट्विटर यानि एक्स पर आप अड़ दरेट जी बिजनस अपने सवाल भीड सकते हैं हैश्टाग बाजार आज और कल लिख कर कल के लिए आपकी तैयारी कराने के लिए जी बिजनस के मैनेजिंग इरिटेर आपको बताएंगे स्ट्राटेजी और साथ ही हमारे साथ खास महमाने सेटी फिर्मार के अमडी विकास सेटी विकास जी स्वागत करते हैं आपका आज के इस शो में और सबसे पहले आज के बाजार पर एक नजर डाल लेते हैं तो हमने देखा आज बाजार में पूरे दिन सीमित दायरे में कारोबार हुआ संसेक्स अंत में 65,220 पर सपार्ट बंद हुआ निफ्टी में हमने देखा कि 19,400 के करीब सपार्ट क्लोजिंग हुई साथ ही जो बैंक निफ्टी था उसमें हमने देखा वो 8 अंक गिरकर 43,990 पर बंद हुआ और जी बिजनिस के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंग भी बता रहे हैं कि बाजार में सुस्ती क्यों रही क्यों अच्छे शुरुआत के बाजूद बाजार में जोश नज़र नहीं आए हफ़ते के दूसरे दिन भारती बाजारों में दिखा बहुद इंटरस्टिंग कारोबार और आप सोचेंगे इंटरस्टिंग कैसे जब दो तीन पॉइंट उपर नीचे सेंसेक्स निफ्टी और बैंक निफ्टी बंद हो तो ऐसा कैसा इंटरस्टिंग जी हां इतनी सुस्त क्लोजिंग आपने हार्डली कभी पिसली बार कब देखी वी याद भी नहीं है लेकि उसकी बावज़ुद बाज़ार में कारोबार बड़ा इंटरस्टिंग था वज़े क्या है कि ब्रोडर मार्केट में एक्शन जबर्दस था सेंसेक्स निफ्टी और बैंक निफ्टी बाज़ार की असली तस्विर और कहानी बता ही नहीं रहे मिटकेप और स्मॉल केप शेरों में जो जबर्दस खरीदारी और एक्शन कहना ही किया एक एक परसिंट के आसपास की तेज़ी मिटकेप और स्मॉल केप शेरों में देखने हों को मिलिए बढ़ने वाले शेरों की संक्या कहीं बैतर कमज़ोर शेरों के मकाबले में आईए संकेत बता दूँ, ग्लोबल संकेत मिले जूले थे, अमेरिका में हलकी कमजोरी, हलकी मजबुती के साथ बाजार ट्रेड करते हुए दिख रहे हैं, तो डाउ हलका सा कमजोर बंद हुआ लेकिन नैस्टेक ने डेवल सेंचुरी मारी, अच्छी मजबुती के साथ बंद दारी, बैंक डिफटी का भी कमजोरी यही हाल था, चमाली से जार के ऊपर खुले, और जैसे चमाली से जार दोसों की तरफ बढ़ते हैं, वहां प्रोफिट बुकिंग, नीचे चमाली से जार के आसपा सपोर्ट, आखरी आदे गंटे में थोड़ी प्रोफिट बुकिंग गई, और इसी वज़े से आप हलके से सुस्ती के साथ, हलके लान निशान के साथ आप बन हुएं, बड़े इंडेक्स में, 19,400 से थोड़ा सा नीचे और 44,000 से थोड़ा सा नीचे बैंक डिफटी पर, लेकिन मिट कैप, स्मॉल कैप शेवरों की तूफानी तेजी अभी भी सारे शेयर, कैश मार्केट के कैई सारे शेयर, आज भी भरपूर एक्शन में आपको नजर आए, तो ब्रोडर मार्केट की खरीदारी, दिगजों की सुस्ती, ग्लोबल माजानों से मिले जुले संकेत, और एफाइस की तरफ से कैश में बिकवाली, लेकिन स्टॉक फ्यूच की खरीदारी, तो आज पूरी तरफ से न्यूटरल और मिले जुले संकेत नई सेस के लिए थे, और कमोवेश वैसाई कारोबार भारती बाज़ानों ने आज किया भी, आई अब सेटी फिनमार्क के अमडी विकास सेटी जी के पास चलते हैं, विकास जी अब आज के सुस्त क पारोबार के बाद, आपको क्या लग रहा है, कल बाजा में जोश नजर आएगा? कैस्ट मार्केट के जो स्टॉक्स हैं, और वहां पे मुझे लगता है बहुत अच्छी तेजी आने वाले दिनों में भी दिखी जाने चाहिए, और इवन निफ्टी, बैंक निफ्टी में भी मुझे लगता है अब एक करेंट लिवल से तेजी की ही, तेजी में ही रहना चाह बिल्कुल तो बने रहे बाजार में यही राय आ रही है, हमारे आजगा एक्सपर्ट विकास जी की तरफ से, विकास जी अब बताइए, पुजिश्चनल ट्रेड कौन से स्टॉक में रखने के आपकी सलाह रहेगी? बिल्कुल, स्वातिया अगर किसी को पोजिश्चनल ट्रेड लेना है, तो मुझे लगता है करेंट टेवल्स पे रूट मोबाईल में खरेदारी करने चाहिए, आज यह स्टॉक 1545 के आसपास बंद हुआ, यह कंपनी में एक जबरदस कंपनी है, जो कि जितने यह OTT प्लियर और मॉबाईल नेटवर्क ऑपरेटर्स है, इनको स्मार्ट फोलिशन प्रवाइड करते हैं, इन दे फिल्ड अफ मेसेजिंग, फिर वोईस या इमेल, और आजकल हम देखने हैं, बहुत ट्रांजेक्शन हो रहे हैं, डिजिटल और डिजिटल ट्रांजेक्शन जब करते हैं तो बैंक्टिंग ट्रांजेक्शन है या आपके ओनलाइन शॉपिंग है, तो OTPs वगेरा आते हैं, जो ये कंपनी प्रवाइड करती है, फिर आजकल टू-फेक्टर ऑथेंटिकेशन की वज़े से भी इनको काफी एक अच्छी ग्रोथ ऑपरचुनिटी देखी जा रही है, बाकि इस कंपनी ने कुछ नए प्रड़क्स भी लॉंच किये हैं, बाकि इस कंपनी हैं, जो मॉबाइल रोड को इड्रेस करने के लिए भी कुछ प्रड़क्स हैं, इनके पास, शॉलिड कंपनी है, ग्लोबल ऑपरशन से हैं, फ्रॉंटी लोकेशन और हाली में इननाने साल बाइबैक भी किया है, कंप्री ने करिबन 1700 के लिए बाइबैक हुआ है, तो उसके सामने देखे तो आज 1545 में ये स्टॉक अच्छा लग रहा है, और मुझे लगता है, हाली में कल परशो ये खबर में भी था, वोड़ाफन आइडिया ने टानला प्लेटफॉर्म के सा सब्सक्राइब करने की सरहा विकास सेटी जी की बात करें, बताइए विकास जी आपके नजबे लॉंग टर्म स्ट्राइजी का आपका फेवरिट स्टॉक कौन सा रहेगा? इंजिनेर्स इंडिया लिमेटेड मुझे अच्छा लगता है, आज ये 159 पे बंद हुआ है, एक बहुत ही जबरदस्ट ग्लोबल इंजिनेरिंग कंसर्टेंसी और EPC कंपनी है, जो की mainly oil and gas और petrochemical industry को केटर करती है, मार्की क्लाइन टिस्ट है, जितने oil producers है, oil marketing companies है भारत मे प्लस, even international companies like Kenya, petroleum refineries, Qatar petroleum, ये भी इनके client list में है, एक जबरदस्ट 9,000 करोड की order book है, और अच्छे order inflows लगातार इनको मिल रहे है, और आजकल इस company का focus है, renewables on nuclear power में, with a focus on green hydrogen, और ये जो segment है, बहुती tremendous growth opportunity है, सरकार ने हाली में float किया to set up 4.5 lakh tons of green hydrogen production facility, तो उससे भी बड़ा order मिलने की समभावना है, बाकि इस company का एक, Finland की company के साथ, biomass को green fuels में convert करने का भी एक करार किया हुआ है, वो भी बड़ी opportunity है, fundamentals बहुत अच्छे हैं, जून quarter में पैट आया, 116 करोड का, जो पिछने साल सिर्फ 51 करोड का पैट था, तो इस तरह की doubling हुई है, profits meant, बाकि return on equity is close to 18%, return on capital employed 20%, एक zero debt company, PSU stock है, आज इस stock में अच्छा किया, बट मुझे लगता है, long term में यहां से बहुत अच्छी upside देखी जा सक जी, EIL में खरीदारी की सलह long term की, हमारे आज के expert पिकास CTG की ओर से, आईए अब बैसी के साथ, पहले caller की तरफ बढ़ते हैं, हमारे साथ, राजस्थान, जैपूर से है, पदम, बार्दिया साहब, नमस्कार, बताएगे, कौनसा stock है आपके पास? हाँ, नमस्कार दी, मेरे पास मैं है टाटा मोटर, 100 share, 1110 की कोस्ट के, अब इनको रहना चीए या सेल कर देना चीए? 1110? हाँ. ओके. 1110 मतलब, अब क्या एक्जेक हो रहे है? 1110 की. अच्छा, 1110 की. 1110 की. नहीं, 110 रुपे की ट्वाइज है, टाटा मोटर की. अच्छा, आप 1110 बोल रहे हैं न, सर, इसलिए मैं confused होगी, 110 रुपे आपने बोला? हाँ, 110 रुपे. अच्छा, 110 की. कब लिये थे आपने जिशे? ये 2020 में लिये थे. अच्छा, ठीक है. और व्यू कब तक का आप रख रहे हैं इस पे? अगर प्राइस बढ़ने का हो तो एक-दो साल भी रख सकते हैं. अच्छा, ठीक है. चलिए, कन्फ्यूजन दूर हुआ, 110 रुपे खरीद है इनकी लंबी अबदी का नजरिया टाटा मोटर्स पर. सर, एंट्री लेवल तो अच्छा, अब आगे क्या आप सलहा देंगे? अब बिल्कुल स्वाथी, पहले तो प्रदम जी को बदाई देनी हैं, बहुत अच्छे लेवल्स पे और सई समय पे, जब 2020 में बजार में मार्काट मक्सी वी थी, अच्छे लेवल्स पे एक अच्छी कंपनी को, के शेर को खरीदा, और 6 गुना हो गया है इनका स्टॉक, इ और ये पदर ऐसे टेसला माने जा रही है भरत की, तो मुझे लगता है ये स्टॉक अच्छा करेगा, और बाकि इनके कमर्शिल वेहिकल स्पेस, बसेज वाला सिग्मेंट सब अच्छा कर रहे हैं, इवन जेलर इस तिमाई के नतिजे भी बेहदी दमदार थे, मुझे लगत के लिए इस स्टॉक में अच्छा अप्साइट के लिए बिल्कुल बने रहना की सला देगी, बिल्कुल तो बने रहे है टाटर मोटर्स में, आपके लिए यही सला हमारे आजका एक्सपर्ट विकास जी की ओर से, अगले कॉलर शाजहापुर से आशीर सकसेदा से बात करते ह है, नमस्कार बताएए आपके पास कौन सा स्टॉक है? विकास जी, आपको कैसे लग रहा है स्टॉक और इसके फंडामेंटल्स? इनको comparatively better returns मिलते हैं, इस स्टॉक में हाल फिलाल तो बने रहने की सला है, बट मुझे लगता है आभी 21 के लेवल पे है, 24-25 के लेवल पे इस पर प्रोफिट बुक किये जा सकते हैं, फिर मुझे लगता है अगर इसी सेक्टर में रहना है, तो यह जो स्टॉक मैंने बता है, उसमें अगर निवेशीत रहेंगे और लंबी अबडी के लिए रहेंगे तो ज़्यादा, comparatively ज़्यादा रिटर्स पर सकते हैं, बिल्कुल तो यही रही आपके स्टॉक बजाज हिंद पर हमारे आज के एक्सपर्ट विकास सेथी जी के ओर से, अगले कॉलर से बात करते हैं हमारे साथ है, नमस्कार, बताइए कौंसा स्टॉक आपके पास है? बिल्कुल, RCR सर, फर्टिलाइजर स्टॉक, अभी आप क्या उटलुक रख रहे हैं स्टॉक पर और इस सेक्टर पर? आई बूर्ट रकमेंडा होल्ट और पेशेंस रखना पड़ेगा और मुझे लगता है, लंबी अवधी के लिए इसमें बने रहने की सलहा आ रही है, मारे आज के इस्पर्ट विकास सेथी जी की ओर से, अगले कॉलर से बात करते हैं, सुल्तानपुर से अनुराग अग्रहर हमारे साथ है, नमस्कार बताइए, को से स्टॉक आपके पास है, अनुराग जी सवाल पूछिए, अच्छा, अच्छा, कब तक के लिए रखा है आपने? अधानी पावर पर सर, क्या रहे रहे रहा है आपकी लॉंग टर्म के लिए रखना चाहें, फिलार पट्रिस हिजार का मुनाफ़ा है, अच्छे लेवर पर एंट्री भी, अब क्या रहे है? अगें, अनोडाग जी को इस स्टोक में भी होल्ड करने की सला रहेगी, एक अच्छी क्वालिटी का स्टोक है, विदिन दे अडानी ग्रूप, अडानि स्पेस, एक लो वेलुएशन पे या रीजनेबल वेलुएशन पे ट्रीड करने वाला स्टोक है, और पावर सेक्टर प अगले कॉलर से बात करें, हमारे साथ इस्वक्त हैं मेरव से राहुल जेन, राहुल जी स्वागत करते हैं, बताईए आपके पास कोंसा स्टोक है, अबर इवनिग मैं, मेरे पास अढ़ानी टांस्मिशन के 370 शेयर ते और इस पर क्या रहे रहेगी आपकी विकास जी अगें देखें ये स्टॉक भी अपने हाइच से तो जो अडानी का फ्यास को हुआ था उसके बाद काफी पिट गया है चार अजार के आसपास के हाइस थे वहां से बहुत थी ज़्यादा पिटाई हुई और इन्होंने अच्छे लेवल्स पर इंट्री करी वहां से अभी मुनाफ़ा हो रहा है कल के बादार पर क्या रखे खास स्ट्राटेजी और बादार के लिए हम संकेत समझते हैं अनल जी से कल का सेशन भारती बादानों के लिए बैतर होना चाहिए कम से कम क्लोजिंग पर तो यही संकेते साड़े तीन बजे नैस्टेक और डाव फ्यूचरस दोनों ही पचासी-पचासी पॉइंट ऊपर ट्रेड करते हुँ दिख रहे थे यानि कि कल की शांदार तेजी जो कुछ ट्रेड होता है आज कल अमेरिकी माजनों का भी वरोसा करना मुश्किल है क्योंकि दिखाते तो फ्यूचर सूपर है लेकिन प्रॉफ्ट बुकिंग भी जब्रदस आ जा जाती तो अगर आज विप्रिट ट्रेड होकर एक मजबूत क्लोजिंग अमेरिका में मिलते है तो कल सुबह हमारे लिए काम की होगी अगर मजबूती के साथ बने तो बहुत अच्छी बात है और कमजोर हुए तो आपके लिए जो खरीदारी का मौका बनेगा वो होगा उन्यस जार तीन सो पचीस के पास ये होगा कल निफ्टी पर आपके लिए सपोर्ट उपर उन्यस 4450-19500 तक जाने की कोशिश निफ्टी की हो सकती है जहां तक बैंक निफ्टी का सवाल है 44000 के आसपास बंद हुआ है 44750-4850 ये 100 पोइंट की रहेगी कल आपके लिए सपोर्ट और उपने इस तो पर 44125-44200 हलकी फुलकी रुकावट की जगए तो दो दिनों से इस हफते बाज कोबल संकेत कुछ बड़े आगे तो अलग बात है कि हम रेंज को तोड़ेंगे अधरवाइस रेंज में रहने की संभावना है ज्यादा एफाइस के डेटा पर भी नज़र रहेगी तो ज्यादा संकेत न्यूटल से हैं म्यूटेड हैं लेकिन ब्रोडर मार्केट में केश मा आगे और बढ़ने के आप उम्मीद रख सकते हैं और आई अब देखते हैं कल का ऑप्शन हमारे साथ है एक्से सेक्योर्टीज के राजेश पाल विया राजेश जी स्वागत करते हैं कल के बाजार में कहां पर मौके नज़र आ रहें आपको अब इवनिंग तो दिखे मार्केट में उनने सजाद चार्सो के आज पास आइंग इंटरेस जरूर बना हुआ है अज भी रोवर साइट से एक रिकवरी बनते वे दिखी थी अवर नगता है कि यहां से जिस तरहीं से ब्रॉडर मार्केट में एक बाइंग का इंटरेस बना सकता है और इस ऑप्शन के टार्गेट हम प्रोजेक करें जो आ सकते करीब सेवंटीफाई से लेके 85 तक की अप्साइड यहां पर आदे में बनतीक सकती है तो उननीच चार्सो का कॉल आप्शन बाइक करना इस्टाप लग करें करीब तीस रूपे क्या सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करीब होगा 107 रुपे बता से क्या सब्सक्राइब करें बिल्कुल स्टाप स्पेसिक और इंडेक्स में कल की ऑप्शन स्ट्राटेजी बताई राजेश पालविया ने धन्यवार राजेश जी हमारे साथ शामिल होने के लिए शो में आईए विकार जी से सब्सक्राइब करते हैं इसके अलावा यह सबसे बड़ी टैंकर ओनर भी है बहरत में और इकलोती ऐसी शिपिंग अपनी है जो शिपिंग के हर सेग्मेंट में केटर करती है बाकी फंडामेंटले एक सॉलिड कंपनी है जूंतिमाई बहुत अच्छी थी 147 करोड का पैट रिपोर्ट किया जो पिछने साल सिर्फ 98 करोड का पैट था अच्छे मार्जिंस है अच्छे रिटर्न रेशियो है और डेट इक्विटी रेशियो भी 0.37 का है प्राइस टू बुक वेली के इसाब से भी सस्ता लगता है 0.69 टाइम सफ भूक के ट्रेट करता है बाकी इसमें ट्रिगर है कि इसके जो लाइन असेट्स वाला जो करोबार है इसका डी मर्जर हो चुका है उसकी लिस्टिंग जल्दी हो सकती है अगर वो हो जाती है तो मुझे लगता है इ टागेट ऑफ 1.25 और स्टॉप लस रखना है 1.12 एक स्टॉप लस शिपिंग कॉर्परेशन ओफ इंडिया यानि SEI में कल के लिए खरीदारी की सरह आ रही है हमारे आज के एक्सपर्ट विकास सेथी जी की तरफ से धन्यबाद विकास जी आपका हमारे साथ इस कारेक्टर मे शामल होने के लिए रुकेंगे एक ब्रेक के लिए आगे भी खबरों का सलसला जारी रहेगा बने रही है हमारे साथ